जिस प्रकार ऊपर वाला आपके हाथों में केवल आपको लकीरें देता है, इसमें आपको रंग खुद ही भरना पड़ता है, उसी प्रकार फल पाने के लिए आपको कर्म करना पड़ता है। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे 20 दिसंबर के CURRENT AFFAIRS पर। देखिए आज टोटल 10 CURrent AFFAIRS पर डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, और साथ ही इस वीडियो के लास्ट में आपसे पांच क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे जाएंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों का जवाब देना। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान देखते रहिए। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज के CURrent AFFAIRS के PDF की लिंक मिल जाएगी। और देखिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे teligram channel की लिंक मिल जाएगी, तो उस लिंक पे क्लिक करके आप जो है हमारे teligram channel को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे भी आपको जीएस और CURrent AFFAIRS के रेगुलर अपडेट मिलते रहते हैं। और देखिए अगर आप इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस का ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर प्रेस कर दीजिए। और देखिए वीडियो को लाइक करके इसको शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के CURrent AFFAIRS सेशन को। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे कल के CURrent AFFAIRS सेशन के दौरान पूछे गए सभी क्वेश्चन ऑफ द डे के सभी प्रश्नों के सही उत्तरों की। देखिए कल का जो पहला प्रश्न था ये था कि 2018 का पुरुष हॉकी विश्व कप का खिताब किसने जीता है? तो देखिए इसको जीता है बेल्जियम ने। और दूसरा प्रश्न था कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन 2018 यानी कि United Nations climate change conference 2018 यानी कि कॉप 24 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो देखिए अभी हाल ही में इसका आयोजन पोलैंड में किया गया था। और देखिए अगला प्रश्न था कि मिस यूनिवर्स 2018 का खिताब किसने जीता? तो देखिए इसको जीता है कैटरियोना ग्रे ने। और अगला प्रश्न था कि स्टार स्क्रीन अवार्ड 2018 में किस अभिनेता को श्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड दिया गया? तो देखिए इनका नाम है रणवीर सिंह। और अगला प्रश्न था कि स्टार स्क्रीन अवार्ड से 2018 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए इनका नाम है आलिया भट्ट। तो ये सभी जो है कल के क्वेश्चन ऑफ डे के सभी प्रश्नों के सही उत्तर थे, ठीक है। और देखिए आज के CURrent AFFAIRS का पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने 2019 को सहिष्णुता वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो देखिए 2019 का वर्ष होगा अगला, ठीक है। इसको संयुक्त अरब अमीरात ने हाल ही में कहा कि हम इसको जो है सहिष्णुता वर्ष के रूप में मनाएंगे। तो याद रखना है कि 2019 के वर्ष को सहिष्णुता वर्ष घोषित किया है संयुक्त अरब अमीरात ने। और देखिए संयुक्त अरब अमीरात की बात करें तो इसकी सीमाएं जो है दो देशों के साथ लगती हैं, पहला आपका है सऊदी अरब और दूसरा है ओमान, ठीक। तो आप जो है लोकेशन याद रखना आपको कि यूनाइटेड अरब अमीरात जो है आपका मिडिल ईस्ट में लोकेटेड है और उसकी सीमाएं जो है सऊदी अरब और ओमान के साथ लगती हैं। और देखिए इसके बारे में एक विशेष बात है जो कि एग्जाम में कई बार पूछा गया है। देखिए जो आपका यूनाइटेड अरब अमीरात है इसमें टोटल सात अमीरात शामिल है, ठीक है। ये सात अमीरात का जो है आपका एक फेडरेशन यानी कि संघ है। और इसमें कौन, इस संघ में कौन कौन से अमीरात शामिल हैं ये एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए इसका जो पहला अमीरात है आपका अबू धाबी है, दूसरा है अजमान, तीसरा है शारजाह जहाँ पे क्रिकेट वगैरह होते रहते हैं, चौथा आपका दुबई है और पांचवा आपका है फुजैरा, छठा आपका है रास अल खैमा और सातवां आपका है उम अल क्वैन। तो ये सभी जो है सात अमीरात आपके हैं जो कि आपके यूनाइटेड अरब अमीरात में शामिल हैं। तो देखिए ये प्रश्न कई बार पूछा गया कि यूनाइटेड अरब अमीरात में कितने अमीरात शामिल हैं, तो टोटल सात अमीरात का जो है फेडरेशन है यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है। और इसकी जो कैपिटल यानी कि राजधानी है ये अबू धाबी है और यूनाइटेड अरब अमीरात की करेंसी है यूएई दिरहम। तो ये सभी खास बातें आपको याद रखनी है और इन सातों अमीरात का नाम भी याद रखिएगा।
और देखिए दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को पाकिस्तान की जेल से छः वर्ष के बाद रिहा किया गया है? तो देखिए ये भारतीय व्यक्ति आपके हैं हामिद अंसारी, और ये अंसारी जी हैं। और देखिए इनको जो है मोहब्बत हो गई थी 2012 में, और ये जो है एक पाकिस्तानी लड़की से प्यार कर बैठे थे, तो उनसे मिलने के लिए पाकिस्तान जाना चाहते थे। तो इनको क्या हुआ, वीज़ा वगैरह मिल नहीं रहा था पाकिस्तान का। फिर क्या हुआ, ये गैर कानूनी तरीके से अफगानिस्तान होते हुए पाकिस्तान पहुंच गए। और फिर बाद में क्या हुआ कि अगर आप बिना वीज़ा के किसी देश में जाएंगे तो आपको वहाँ की पुलिस अरेस्ट करेगी। तो वहाँ पर जो है इनको जासूसी और बिना दस्तावेजों के पाकिस्तान की यात्रा करने के अपराध में जो है पाकिस्तान की जेल में ठूस दिया गया और फिर बाद में मुकदमा चलाया गया। उसके बाद तीन साल की इनको सज़ा हुई। उसके बाद जब इनकी तीन साल की सज़ा पूरी हो गई है और 16 दिसंबर 2018 को इनकी सज़ा पूरी हुई है और फिर 18 दिसंबर को ये जो है भारत लाए गए हैं। तो ये सभी चीज़ें याद रखना है, लेकिन सबसे पहले रखना है कि अभी हाल ही में हामिद अंसारी को जो है पाकिस्तान की जेल से जो है छः वर्ष के बाद रिहा किया गया है और ये वापस भारत लौट आए हैं। देखिए ये जो है अभी हाल ही में इनकी जॉब लगी थी 2012 में, ये प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हैं। इनके मतलब फैमिली में भी अच्छे अच्छे लोग हैं, भाई डॉक्टर हैं और कई सारी चीज़ें हैं। फिर भी पता नहीं कैसे इन्होंने इतनी बड़ी नादानी कर दी, ये पाकिस्तान पहुंच गए मिलने। तो चलिए कोई बात नहीं, लव इज़ ब्लाइंड, प्यार में ऐसा होता है। और देखिए तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने छात्रों की सहायता के लिए शिक्षा सेतु मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो देखिए शिक्षा सेतु नामक जो ये मोबाइल ऐप है इसको लॉन्च किया है हरियाणा की सरकार ने। देखिए हरियाणा का जो आपका हायर एजुकेशन विभाग है इसने जो है डिजिटल इंडिया कार्यक्रम में कदम बढ़ाते हुए शिक्षा सेतु नामक ये मोबाइल ऐप शुरू किया है। और इसकी विशेषता क्या है, देखिए इसके माध्यम से प्रदेश के यानी कि हरियाणा के सरकारी कॉलेजों में छात्रों की जो हाजिरी है यानी कि अटेंडेंस है, फीस है, ऑनलाइन एडमिशन है, स्कॉलरशिप है और इसके अलावा जो लेक्चर्स वगैरह हैं, ठीक है, और निदेशालय के अधिकारियों का विवरण है, ये उपलब्ध होगा इस शिक्षा सेतु नामक मोबाइल ऐप पे। और एक खास बात और है, अगर आपका बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ता है हरियाणा में और आपने अपने मोबाइल में अगर यह शिक्षा सेतु नामक मोबाइल ऐप अपलोड किया है, अपने मोबाइल में इंस्टॉल किया है, तो आप उसमें चेक कर सकते हैं कि आज आपका बेटा स्कूल पढ़ने गया है कि नहीं। तो ये इसकी विशेष बात है। अब इससे जो है जो अभिभावक ये निगरानी कर सकेंगे कि उनका बेटा स्कूल गया कि नहीं, उसकी अटेंडेंस लगी कि नहीं। तो ये खास बातें आप याद रखिएगा इस शिक्षा सेतु नामक मोबाइल ऐप की। और देखिए अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं हरियाणा की। देखिए हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़। हरियाणा के गवर्नर यानी कि राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य और हरियाणा के मुख्यमंत्री यानी कि चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर। और देखिए चौथा प्रश्न है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की वर्ष 2018 की जेंडर गैप रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो देखिए भारत के भारत को जो है 108वां स्थान प्राप्त हुआ है 2018 की जेंडर गैप रिपोर्ट में। और देखिए खास बात और है, देखिए वर्ष 2018 की इस रिपोर्ट में कुल एक सौ उनचास देशों को इस सर्वे में शामिल किया गया था। और देखिए कभी-कभी एग्जाम में ये भी पूछा गया कि किस रिपोर्ट में कितने देशों को शामिल किया गया था, तो आपका जो जेंडर गैप रिपोर्ट है 2018 का, इसमें कुल एक सौ उनचास देशों को जो है इस सर्वे में शामिल किया गया था। और देखिए भारत की ये पिछले साल रैंक क्या थी, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, हर जितने भी रैंकिंग जितने भी इंडेक्स जारी होते हैं उसमें। तो देखिए जो आपका जेंडर गैप रिपोर्ट है इसमें पिछले साल भी भारत को जो है 108वां स्थान ही मिला था।
तो अभी आपको एक लाइन में याद रखना है कि 2018 की जेंडर गैप रिपोर्ट में कुल एक सौ उनचास देशों के बीच में जो है भारत को 108वां स्थान प्राप्त हुआ है। और देखिए इस रिपोर्ट के बारे में कुछ और भी जानकारी है, ध्यान सुनिएगा। देखिए पिछले सालों की भांति जो है लगातार दसवें वर्ष भी जो आपका आइसलैंड है, ठीक है, तो आइसलैंड पहले नंबर पे है। तो जेंडर गैप रिपोर्ट 2018 में आइसलैंड जो है ये पहले स्थान पर है। देखिए भारत की रैंकिंग और पहले स्थान पे कौन है, ये दोनों चीज़ें एग्जाम में कई बार पूछी गई हैं, ठीक है। और देखिए जो आपका जेंडर गैप रिपोर्ट 2018 इसमें दूसरे और तीसरे स्थान पर आपका क्रमशः है नॉर्वे और स्वीडन, यानी कि नॉर्वे दूसरे स्थान पर है और स्वीडन जो है तीसरे स्थान पर है और नंबर वन पे आपका है आइसलैंड। तो इन तीनों देशों की रैंकिंग याद रखिएगा। और देखिए इस रिपोर्ट में कुछ आपके जो दक्षिण एशियाई देश हैं इनकी बात कर लेते हैं। देखिए दक्षिण एशियाई देशों में आपका बांग्लादेश जो है ये अड़तालीसवें स्थान पर है और इसी के साथ जो है ये सबसे अच्छी स्थिति में है जेंडर गैप जो आपका रिपोर्ट है इसमें, ठीक है। और देखिए श्रीलंका जो है ये सौवें स्थान पर है, नेपाल एक सौ पाँचवें स्थान पर है, मालदीव एक सौ तेरहवें स्थान पर है, भूटान एक सौ बाईसवें स्थान पर है और अफगानिस्तान को जो है इस बार इस सर्वे में शामिल नहीं किया गया है। तो देखिए यहाँ पे एक खास बात और आ गई, आपसे एग्जाम में एक प्रश्न अलग से पूछा जा सकता है कि जेंडर गैप रिपोर्ट 2018 में किस देश को शामिल नहीं किया गया है। तो देखिए इस सर्वे में जो है अफगानिस्तान को इस बार शामिल नहीं किया गया है। और देखिए कुल एक सौ उनचास देशों पर किए गए इस सर्वेक्षण में पाकिस्तान का रैंक जो है 148 है, यानी कि ये सबसे नीचे से जो है दूसरे स्थान पर है, ठीक है। और सबसे निचले स्थान पर यानी कि एक सौ उनचासवें स्थान पर आपका है जो आपका यमन है, ठीक है। देखिए यमन में हमेशा गृह युद्ध होता रहता है, कभी बम विस्फोट हो सकता है वहाँ पे। तो यमन जो है ये आपका सबसे नीचे है जो आपका जेंडर गैप रिपोर्ट 2018 है। तो देखिए ये सभी चीज़ें आप याद रखिएगा, ये रैंकिंग हो सके तो आप नोट कर लीजिए अभी, क्योंकि इनमें से कुछ भी कोई भी डाटा एग्जाम में पूछा सकता है। देखिए मैं आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ। देखिए पहले सबसे पहले प्रेफरेंस एग्जामिनर क्या देता है कि पहले स्थान पर कौन है उसकी रैंकिंग पूछ लेता है, और भारत की रैंकिंग पूछ लेता है कि भारत जो है किस इंडेक्स में किस स्थान पर है। और कभी कभी उसका मूड घूम गया तो वो दक्षिण एशियाई देशों के बारे में पूछ लेता है, जैसे कि हमारे भारत के जो अड़ोसी पड़ोसी देश हैं उनके बारे में, जैसे कि नेपाल, मालदीव, भूटान, अफगानिस्तान, ठीक है, और पाकिस्तान। तो इन सभी की रैंकिंग इसलिए मैंने आपको बता दी है। और देखिए थोड़ा सा हम वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में बात कर लेते हैं जिसने ये रैंकिंग जारी की है। देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर है कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में। इसके फाउंडर हैं क्लास श्वाब और इसकी स्थापना जनवरी 1971 में की गई थी। देखिए जो आपका वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है इसका मुख्यालय भी हाल ही में पूछा गया था एक एग्जाम में। तो देखिए इसका मुख्यालय कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में, ये चीज़ याद रखिएगा। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में शास्त्रीय गायक अरुण भादुड़ी का निधन हो गया, वो किस राज्य से संबंधित है? और देखिए अरुण भादुड़ी के बारे में विशेष बात यह है कि वर्ष 2014 में पश्चिम बंगाल की सरकार ने पश्चिम बंगाल के सर्वश्रेष्ठ सम्मान से, जिसका नाम है बंग विभूषण सम्मान, तो इसे जो है पुरस्कृत किया था इनको। तो ये सभी एडिशनल फैक्ट याद रखना है, लेकिन सबसे पहले क्या याद रखना है कि अरुण भादुड़ी का हाल ही में निधन हो गया है और ये शास्त्रीय गायक थे और ये पश्चिम बंगाल से बिलोंग करते थे। और देखिए पश्चिम बंगाल यानी कि वेस्ट बंगाल की बात कर लेते हैं। देखिए वेस्ट बंगाल की कैपिटल है कोलकाता, वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी। और देखिए वेस्ट बंगाल की टोटल पॉपुलेशन है नौ दशमलव शून्य तीन करोड़, ये आंकड़ा है 2011 की जनगणना का जो कि 2012 में प्रकाशित किया गया था। और देखिए पश्चिम बंगाल के लोकेशन तो आप जानते होंगे, पश्चिम बंगाल जो है कुछ इस स्थान पर भारत के पूर्वी सिरे पर जो है लोकेटेड है।
और देखिए छठा प्रश्न आपका है, पुस्तक चेंजिंग इंडिया के लेखक कौन है? तो देखिए ये पुस्तक काफ़ी चर्चा में है और मैं बता दूं कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप अलग से कहीं नोट कर लीजिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले अपने डायरी में, ठीक है। तो पुस्तक चेंजिंग इंडिया जो है इसके लेखक हैं मनमोहन सिंह और इन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान यानी कि अपने जीवन भर के दौरान जो है जितने भी इन्होंने कार्य किए हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर के रूप में या फिर भारत के प्रधानमंत्री के रूप में, तो उन सभी का विवरण जो है इन्होंने इस पुस्तक में लिखा है। तो याद रखना है कि चेंजिंग इंडिया नामक पुस्तक जो है ये मनमोहन सिंह के द्वारा लिखी गई है और इसका अभी हाल ही में अनावरण इन्होंने खुद किया है, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। और देखिए सातवां प्रश्न है कि हाल ही में किस देश में वन्य प्राणियों को नया जीवन देने के उद्देश्य से पांच कृत्रिम उपग्रह बनाए गए हैं? तो देखिए ये देश काफ़ी चर्चा में है, इसका नाम है नीदरलैंड। तो देखिए जो चर्चा में चीज़ें होती हैं वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं, तो इसके सारे फैक्ट मैं आपको बताऊंगा। अभी आपको एक लाइन में याद रखना है कि अभी हाल ही में जो आपका नीदरलैंड है, ठीक है, तो ये जो है इसने अभी हाल ही में वन्य प्राणियों को नया जीवन देने के उद्देश्य से टोटल पांच कृत्रिम द्वीप बनाए हैं। और देखिए ये द्वीप कुछ इस प्रकार से दिखता है, पिक्चर को थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। देखिए ये जो आपका आइलैंड इसने बनाया है, ये कृत्रिम द्वीप बनाया है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से दिखता है। देखिए ये आपके जो ये पांच कृत्रिम द्वीप समूह है इनको बनाया गया है नीदरलैंड के इंजीनियरों के द्वारा। और इसकी खास बात क्या है, ये चर्चा में क्यों है, देखिए इसको जो है वन्य जीव की बेहतरी के लिए यूरोप का यानी कि पूरी यूरोप का सबसे बड़ा ऑपरेशन बताया जा रहा है। और देखिए इस प्रोजेक्ट की शुरुआत जो है नेचर मोनोमेंटेड नामक एक डच एनजीओ यानी कि नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा की गई थी, जिसमें करीब जो है चार सौ इक्यासी करोड़ रुपए खर्च आया है, ठीक है। और देखिए इन द्वीप समूह में तीन पक्षी अभ्यारण्य भी हैं, यानी कि ये जो आपका पांच द्वीपों का द्वीप समूह है, कृत्रिम आइलैंड है, इसमें तीन पक्षी अभ्यारण्य भी स्थित हैं। तो ये खास बातें हैं इस वन्यजीव पक्षी अभ्यारण्य की और इसके बारे में जितनी भी चीज़ें मैंने बताई हैं ये सभी आपको याद रखना है। लेकिन सबसे पहले देश का नाम याद रखना है, नीदरलैंड ने हाल ही में पांच कृत्रिम द्वीप बनाए हैं जो आपके वन्य प्राणी हैं, इनको नया नया जीवन देने के लिए। और देखिए नीदरलैंड के बारे में खास बात है कि नीदरलैंड को हॉलैंड के नाम से भी जानते हैं और नीदरलैंड के जो निवासी हैं इनको डच कहा जाता है, ठीक है। और देखिए नीदरलैंड के बात बारे में कुछ और भी चीज़ें हैं। देखिए नीदरलैंड जो आपका ये यूरोपीय कंट्री है और इसकी कैपिटल है एम्स्टर्डम और नीदरलैंड की करेंसी है यूरो और यूएस डॉलर। और देखिए आठवां प्रश्न है, कैलेशनिकोव किस देश की कंपनी है? तो देखिए ये बंदूक देख के आपको कुछ याद आ रहा होगा, ठीक है, वीरप्पन के हाथों में आपने देखा होगा, इसका नाम है ए के फोर्टी सेवन। तो देखिए जो आपकी कैलेशनिकोव है ये आपकी रूस यानी कि रशिया की कंपनी है। और देखिए ये जो है ए के फोर्टी सेवन नामक बहुत ही पॉपुलर राइफल है आपका, तो उसकी निर्माता भी है। और इसके बारे में करंट न्यूज क्या है, देखिए जो आपकी ये ए के फोर्टी सेवन गन की निर्माता कंपनी है कैलेशनिकोव, इसने भी हाल ही में रूस यानी कि रसिया के आर्कटिक क्षेत्र में देश की संपत्ति की निगरानी करने के लिए दो ऐसे स्मार्ट ड्रोन पेश किए हैं जो कि ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम से लैस हैं। और ये ड्रोन जो है ये सौ किलोमीटर दूर स्थित किसी भी विदेशी जहाज़ का फाइटर जेट का जो है पता लगा सकते हैं। तो ये खास बात है इन दोनों ड्रोन्स की। तो आपको याद रखना है कि कैलेशनिकोव जो है आपकी रूस की यानी कि रसिया की कंपनी है और इसने जो है ए के फोर्टी सेवन नाम का जो आपका जो राइफल था, ठीक है, इसको डेवलप किया था और इसलिए ये काफ़ी पॉपुलर थी। और इसने भी हाल ही में दो ऐसे ड्रोन्स को विकसित किया है जो कि ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम से लैस हैं और ये ड्रोन्स जो है ये 100 किलोमीटर दूर स्थित दुश्मन के जहाज़ का पता लगा सकते हैं। तो ये खास बातें हैं। और देखिए एग्जाम में एक बार ये प्रश्न पूछा गया था, मैं तो चौंक गया था बिल्कुल। उसमें पूछा था कि ए के फोर्टी सेवन जो है ये किस देश की निर्माता कंपनी है, तो वहाँ पे जो है सही ऑप्शन था रूस यानी कि रसिया, ठीक है। और इसकी निर्माता कंपनी का नाम है कैलेशनिकोव। और देखिए नौवां प्रश्न है कि हाल ही में किस देश में 1948 से 1973 के बीच में पहुंचे 124 भारतीयों को देश की नागरिकता दे दी गई है। तो देखिए ये प्रश्न भी काफ़ी चर्चा में है, तो इसके बारे में पूरी डिटेल में बताऊंगा। अभी आपको याद रखना है कि अभी हाल ही में इंग्लैंड में 1948 से 1973 के बीच में पहुंचे 124 भारतीयों को इंग्लैंड की नागरिकता दे दी गई है। अब देखिए आपके दिमाग में सवाल ये उठ रहा होगा कि 1948 से 1973 के बीच में ये 124 भारतीय जो है इंग्लैंड गए, तो अब जाके इनको नागरिकता क्यों दी गई है। देखिए ये सभी जो है विंडरस पीढ़ी विवाद के कारण जो है इनको नागरिकता नहीं दी गई थी, क्योंकि इनके निवास की स्थिति जो है इंग्लैंड में स्पष्ट नहीं थी। और देखिए ये जो टर्म है आपका विंडरस पीढ़ी, आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो विंडरस पीढ़ी विवाद क्या है बता देता हूँ आपको। देखिए 1948 से 1971 के बीच में दूसरे देशों से यूनाइटेड किंगडम पहुंचे लोगों को जो है विंडरस पीढ़ी नाम दिया गया है इंग्लैंड में। तो देखिए ये टर्म एग्जाम में पूछा जाएगा, तो फिर से बता दूं कि 1948 से 1971 के बीच में दूसरे देशों से यूनाइटेड किंगडम यानी कि इंग्लैंड पहुंचे लोगों को विंडरस पीढ़ी की संज्ञा दी गई है वहाँ पे। तो इन्हीं इसी विवाद के कारण जो है, क्योंकि देखिए इनको विंडरस पीढ़ी क्यों कहा गया है, क्योंकि इनके निवास की स्थिति जो है वहाँ पे स्पष्ट नहीं थी, तो इसी विवाद के कारण वहाँ की नागरिकता इनको नहीं मिल पा रही थी, लेकिन अब जो है वहाँ की नागरिकता इनको मिल गई है। तो ये सभी चीज़ें याद रखिएगा आप। और देखिए दसवां प्रश्न है कि कौन सी अभिनेत्री वर्ष 2018 के लिए PETA person of the year चुनी गई हैं। तो देखिए इनका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट इनका नाम है सोनम कपूर। तो याद रखना है कि सोनम कपूर जो है ये वर्ष 2018 के लिए PETA person of the year चुनी गई हैं। और देखिए इसके बारे में, इनके बारे में यानी कि सोनम कपूर के बारे में एक और ख़ास बात है। देखिए वर्ष 2016 में पेटा ने जो है सोनम कपूर को भारत की सबसे शानदार शाकाहारी सेलिब्रिटी घोषित किया था। और देखिए जो आपका ये PETA person of the year का पुरस्कार है किसको किसको मिल चु-, मिल चुका है। देखिए इससे पहले अनुष्का शर्मा को, सनी लियोन को, शशि थरूर को, कपिल शर्मा को, हेमा मालिनी को, आर माधवन को, जैकलिन फर्नांडिस को जो है जो आपका ये PETA person of the year का अवार्ड है ये मिल चुका है। तो आप ये सभी जानकारी याद रखिएगा। लेकिन 2018 का जो PETA person of the year का पुरस्कार इसके बारे में रखना है, ये हाल ही में सोनम कपूर को दिया गया है पेटा के द्वारा। और देखिए पेटा का पूरा नाम एग्जाम में पूछा गया है, तो पेटा का पूरा नाम है people for the ethical treatment of animals. और ये जो है एक नॉन प्रॉफिट यानी कि एनजीओ है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। और देखिए जो आपका ये पेटा है ये आपका एक अमेरिकन एनिमल राइट ऑर्गेनाइजेशन है और इसकी स्थापना मार्च 1980 में की गई थी। इसका मुख्यालय है नॉर्फॉक वर्जीनिया यूनाइटेड स्टेट में। तो ये सभी जानकारी आपको पेटा के बारे में याद रखनी है। तो ये थे आपके आज के करंट अफेयर। अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन ऑफ डे पे। देखिए आज के क्वेश्चन ऑफ द डे का पहला प्रश्न है कि किस भारतीय फिल्म को ऑस्कर के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है, तो इसका नाम बताइए इस कमेंट बॉक्स में।
और दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किसे अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल यानी कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम जल्दी से बताइए। और अगला प्रश्न है कि किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो इस तिथि को बताइए और साथ ही थीम भी बताना आपको कि अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 2018 की थीम क्या रही। और देखिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत किस या किन राज्यों में दो नए एम्स की स्थापना को स्वीकृति दी है? तो जल्दी से इसका उत्तर बताइए। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत सरकार ने किस राजनेता के नाम पर सौ रुपये का सिक्का जारी करने की घोषणा की है? तो इनका नाम बताइए कमेंट बॉक्स में। तो देखिए ये सारे के सारे प्रश्न जो है आज की क्वेश्चन अपडेट के, ये कल के CURRENT AFFAIRS के प्रश्न है और इनके बारे में कल मैंने बहुत ही डिटेल में बताया है। तो कल का CURRENT AFFAIRS आप जरूर देखिएगा क्योंकि कल के करंट में बहुत सारे विशेष फैक्ट भी मैंने बताए थे। तो इसी के साथ आज का CURRENT AFFAIRS यही समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के CURRENT AFFAIRS के साथ। तो वीडियो को लाइक करके इसको शेयर करना मत भूलिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन उनको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाएगा। और देखिए अगर आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो करना चाहते हैं, मेरे teligram channel को ज्वाइन करना चाहते हैं, मेरे facebook पेज को लाइक, लाइक करना चाहते हैं, तो इन सभी, अ, की लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके जो है आप इन सभी को ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.